पूरी दुनिया में वैक्सिन की क्या स्थिती है इसकी सच्चाई से भी राज्य परिचीत हुए और हमने देखा एक तरफ मई में सेकंड वेव दूसरी तरफ वैक्सिन के लिए लोगों का बढ़ता रुजान और तीसरी तरफ राज्य सरकारों की कठिनाईया दूसप्ता बित्ते बित्ते कुछ राज्य खुले मन से ये कहने लगे कि पहले वाली व्यवस्था ही अच्छी थी धीरे धीरे इसमें कई राज्य सरकारें जूरती चली गई वैक्सिन का काम राज्यों पर छोड़ा जाए जो इसकी वकालत कर रहे थे उनके विचार भी बदलने लगे एक अच्छी बात रही कि समय रहते राज्य पुनर विचार की मांग के साथ फिरा गए आए राज्यों की इस मांग पर हमने भी सोचा कि देश वाश्यों को तकलीफ ना हो सुचारू रूप से उनका वेक्सिनेशन हो इसके लिए एक माई के पहले वाली याने एक माई के पहले सोला जनवरी से अप्रिल अंतर तक जो व्यवस्ता थी पहले वाली पुरानी ववस्ता को फिर से खुल लागू किया जाए साथियों आज ये निरने लिया गया है कि राज्यों के पास वेक्सिनेशन से जुड़ा जो पचीस प्रतिशत काम था उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गाइडलेंज के अनुसार आवशक तैयारी कर लेगी संयोग है कि दो सप्ता बाद 21 जुन को ही अंतर राश्टिय योग दिवस भी है 21 जुन सुमवार से देश के हर राज में अठारा वर्ष से उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरित कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी यानि देश की किसी भी लाज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं अब 18 वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड़ जाएंगे सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्द करवाएगी गरीब हो निम्न मद्यमबर्ग हो मद्यमबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी हाँ जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते हैं प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं उनका भी ध्यान रखा गया है देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतिशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं ये व्यवस्ता जारी रहेगी प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीमत के उपरांत एक डोज पर अधिक्तम 150 रुप्य ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे इस्टी निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है प्राइवे आपदमना व्यथते कदाचित उद्योगम अनू इच्छती चा प्रमत्त अर्थात विजेता आपदा आने पर उससे परेशान होकर हार नहीं मानते बल्कि उद्यम करते हैं परिश्रम करते हैं और परिश्थिती पर जीत हांसिल करते हैं कोरोना से लड़ाई में 130 करोड से अधिक भारतियों ने अभी तक की यात्रा आपसी सयोग दिन रात मेहनत करके तै की है आगे भी हमारा रास्ता हमारे स्वरम और सयोग से ही मजबुत होगा हम वैक्सिन प्राप्त करने की गती भी बढ़ाएंगे और वैक्सिनेशन अभ्यान को भी और गती देंगे हमें याद रखना है कि भारत में वैक्सिनेशन की रप्तार आज भी दुनिया में बहुत तेज है अनेग विक्षित देशों से भी तेज है हमने जो टेक्नलोजी प्लेट्फॉर्म बनाया है कोविन उसकी भी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है अनेग देशों ने भारत के इस प्लेट्फॉर्म को इस्तिमाल करने में रूची भी दिखाई है हम सब देख रहे हैं कि वैक्सिन की एक एक डोच कितनी महत्वपॉर्ण है हर डोच से एक जिंदगी जुड़ी हुई है केंद्र सरकार ने ये व्यवस्था भी बनाई है कि हर राज को कुछ सब्ता पहले ही बता दिया जाएगा कि उसे कब कितनी डोच मिलने वाली है मानवता के इस पवित्र कार्य में वाद विवाग और राजनितिक छीटा कसी से ऐसी बातों को कोई भी अच्छा नहीं मानता है वैक्सिन की उपलबदता के अनुसार पूरे अनुसासन के साथ वैक्सिन लबती रहे देश के हर नागरी तक हम पहुँच सके कि हर सरकार हर जन्प्रतिदी हर प्रशासन की सामुहिक जिम्मेदारी है पूरे देश वाक्षियों टीका करण के अलावा आज एक और बड़े फैसले में उस फैसले से मैं आपको अव्वित कराना चाहता हूँ पिछले वर्श जब करोना के कारण लोगडाउन लगाना पड़ा था तो प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के तहर आठ महिने तक असी करोड से अधिक देश वासियों को मुप्त राशन की ववत्ता हमारे देश ने की थी इस वर्श भी दूसरी वेव के कारण मैं और जून के लिए भी इस योजना का विस्तार किया गया था आज सरकार ने फैसला दिया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना को अब दिपावली तक आगे बढ़ाये जाएगा महामारी के इस समय में सरकार गरीब की हर जरुवत के साथ उसका साथ ही बनकर खड़ी है यानि नवंबर तक असी करोड से अधिक देशवासियों को हर महिने पाए मात्रा में मुप्त अनाज उपलब्दक होगा इस प्रयास का मकसद यही है कि मेरे किसी भी गरीब भाई बहन को उसके परिवार को भूखा सोना न पड़े साथियों देश्ट में हो रहे इन प्रयासों के बीच कई छेत्रों से वैक्सिन को लेकर भ्रम और अफ्वाओं की जानकारी चिंता बढ़ाती है यह चिंता भी मैं आपके सामने व्यक्त करणा चाहता हूँ जब से भारत में वैक्सिन पर काम शुरू हुआ तब ही से कुछ लोगों द्वारा ऐसी बाते कही गई जिससे आम लोगों के मन में शंका पैदा हो कोशिच यह भी हुई कि भारत के वैक्सिन निर्मारताओं का होसला पस्थ पढ़ जाये और उनके सामने अनेक प्रकार की बाधाएं आये जब भारत की वैक्सिन आई तो अनेक माध्यमों से शंका आशंका को और बढ़ाया गया वैक्सिन न लगवाने के लिए भाती भाती के तर्क प्रचारित किये गए इन्हें भी देश देख रहा है जो लोग वैक्सिन को लेकर आशंका प्यदा कर रहे हैं अफ्वाएं फेला रहे हैं वो भोले भाले भाई बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं ऐसी अफ्वाओं से सतर्क रहने की जरुवत है मैं भी आप सबसे समाज के प्रबुद्ध लोगों से युवाओं से अनुरोध तरता हूं कि आप भी वैक्सिन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सहयोग करें अभी कई जगहों पर कोरोना करफू में धिल दी जा रही है लेकिन इसका मटलब ये नहीं कि हमारे बीच से कोरोना चला गया है हमें सावधान भी रहना है और कोरोना से बचाव के नियमों का भी सक्ति से पानन करते रहना है मुझे पूरा विश्वास है हम सब कोरोना से इस जंग में जीतेंगे भारत कोरोना से जीतेगा इनी सुपकामराओं के साथ आप सभी देश्वासियों का बहुत बहुत धन्यवाद भारत करतों जीते हैं झाल झाल